Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने Share Capital चैप्टर से वो इंपॉर्टेंट Concept करने वाले हैं गाइस, जिसमें से सबसे ज़्यादा MCQs आपके cbse सैंपल पेपर में आए हैं और आने के चांसेस हैं। यानी कि इसमें से गाइस सबसे ज़्यादा Share Capital चैप्टर में एमसीक्यू आ सकते हैं, तो वो टॉपिक आपको क्लियर होने चाहिए ताकि कोई भी एमसीक्यू आए तो आप फुल मार्क्स स्कोर कर सको, ठीक है। सो गाइस सबसे पहला जो टॉपिक है उसका नाम ही कैपिटल है, यानी कि शेयर जब हम इशू करते हैं तो हमारे पास बहुत ज़्यादा पैसा आता है, उसे हम कैपिटल कहते हैं, राइट। अब जो भी हमारे पास Share Capital आती है गाइस वो एक लिमिट तक ही आ सकती है ना, तो वो कितने टाइप की होती है गाइस। तो सबसे पहले आए ऑथराइज्ड Share Capital, इस पर आपका एमसीक्यू भी आ रखा है। ऑथराइज्ड Share Capital क्या होती है गाइस? ऑथराइज्ड Share Capital होती है वो मैक्सिमम अमाउंट Share Capital का जो एक कंपनी इशू कर सकती है। वो क्या होता है, एक मैक्सिमम अमाउंट जो कंपनी इशू कर सकती है, उससे ज़्यादा कंपनी इशू नहीं कर सकती। लेट सपोज करो अगर मेरी कंपनी और मैंने कहा एक करोड़ रुपए, ठीक है, तो एक करोड़ रुपए ही मैं इशू कर सकती हूँ, एक करोड़ रुपए तक के शेयर। तो अगर मैंने दस लाख रुपए के शेयर इशू करे गाइस दस रुपए के हिसाब से, तो मेरे पास एक करोड़ रुपए इकट्ठे हो जाएंगे और एक करोड़ रुपए से ज़्यादा मैं पब्लिक से नहीं ले सकती। उसको हम ऑथराइज कैपिटल कहते हैं, that is the maximum limit of Share Capital. तो ऑथराइज Share Capital को किस नाम से और जाना जाता है? नॉमिनल Share Capital. किस नाम से जाना जाता है? नॉमिनल Share Capital. इसके ऊपर गाइस एक एमसीक्यू भी आया था कि ऑथराइज को किस नाम से जाना जाता है, तो नॉमिनल नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब एक और गाइस एमसीक्यू बनता है ऑथराइज कैपिटल पर ही, क्या है वो? Authorise capital of a company is mention, कहाँ मेंशन करी जाती है authorise capital? First one is AOA, AOA बोले तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन, एमओए, एमओए बोले तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन, थर्ड होता है guys prospectus and D is none. तो हमारा आंसर है एमओए। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में हम ऑथराइज कैपिटल को दिखाते हैं। मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन क्या होता है गाइस? जो हमें रजिस्ट्रार कंपनी के पास ले जाना होता है, जिसमें हमारी कंपनी के शेयर से रिलेटेड फुल डिटेल होती है। तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में गाइस हम लोगों को फुल डिटेल देनी होती है, वहां पर हम अपनी ऑथराइज कैपिटल को दिखाते हैं। और, और प्रोस्पेक्टस तो आप सबको पता होगा जो कंपनी इशू करती है, जिसमें कंपनी की सारी डिटेल लिखी होती है कि कंपनी कौन है, कंपनी का प्रीवियस बैकग्राउंड क्या रहा, कौन से प्रोडक्ट लेके आ रही है, वो होता है। जैसे आपका स्कूल का प्रोस्पेक्टस होता है ना, जिसमें आपके स्कूल की फुल डिटेल होती है, ऐसी कंपनी का भी होता है। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में गाइस उसके मेंबर्स की डिटेल होती है। तो ऑथराइज कैपिटल कहाँ शो होती है? एमओए में, ठीक है।
इसके बाद गाइस नेक्स्ट एमसीक्यू जो बनता है nominal share capital is, nominal share बोले तो ऑथराइज Share Capital इज क्या होती है? Maximum amount, minimum amount, called up amount, subscribe. तो अब आप अच्छी तरीके से बता सकते हो कि nominal share capital maximum amount होता है, जो कि अभी हमने देखा, इससे ज़्यादा कंपनी इशू नहीं कर सकती, ठीक है, इससे ज़्यादा कंपनी इशू नहीं कर सकती है, इससे कम कर सकती है। अगर मेरे पास नंबर ऑफ शेयर्स हैं दस लाख, ठीक है, तो हो सकता है मैं पहले साल सिर्फ एक लाख शेयर इशू करूं, दो लाख करूं, तीन लाख करूं, चार लाख करूं, पाँच लाख, लेकिन दस लाख से ज़्यादा शेयर में इशू नहीं कर सकती, ठीक है। अब आते हैं गाइस इशूड कैपिटल किसे कहते हैं। ये होता है ऑथराइज का पार्ट। जैसा मैंने आपको बोला, अगर मेरे पास नंबर ऑफ शेयर है दस लाख और कितने रुपए का एक शेयर है दस का, तो इशूड में भी एक लाख हो सकता है। स्टार्टिंग में मुझे कम अमाउंट की ज़रूरत हो तो मैं एक लाख शेयर इंटू दस रुपए के हिसाब से दस लाख रुपए बहुत है, तो that is the part of authorise capital, ठीक है। ये ऑथराइज कैपिटल से ज़्यादा नहीं हो सकता कभी भी। उसके बाद आता है सब्सक्राइब्ड कैपिटल। सब्सक्राइब्ड होते हैं गाइस पब्लिक ने कितना खरीदे हमारे share, that is called subscribed capital. तो पब्लिक हमेशा जितने आपने इशू करे हैं या तो उतने खरीदेगी या उससे कम, उससे ज़्यादा नहीं खरीद सकती। अगर मैंने एक लाख शेयर इशू करे तो कंपनी के शेयर एक लाख ही मार्केट में बिक सकते हैं, इससे ज़्यादा हम उसे सब्सक्राइब नहीं कर सकते। तो सब्सक्राइब जो होता है वो इशूड का पार्ट होता है, कंपनी दे ही नहीं सकती उससे ज़्यादा उन्हें शेयर, इशू से ज़्यादा शेयर लोगों को नहीं दिए जाते हैं। आपने इस चैप्टर में प्रो राटा भी पढ़ा, हमने प्रो राटा में क्या देखते हैं, कंपनी शेयर के नंबर्स कम कर देती है बट नंबर ऑफ शेयर्स उतने ही रहते हैं। अगर एक लाख इशू करें तो एक लाख ही रहेंगे, ज़्यादा नहीं दे सकते। तो सब्सक्राइब क्या होता है, इशूड का पार्ट होता है। इशूड किसका पार्ट होता है, ऑथराइज का पार्ट होता है। तो ये थी गाइस हमारी कैपिटल, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ, सब्सक्राइब्ड को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, subscribed and fully paid up, subscribe but not fully paid up. Fully paid up में सिर्फ वो शेयर आते हैं जो पूरे अमाउंट से कंपनी कॉल्ड करती है, यानी कि अगर दस रुपये का शेयर है, कंपनी ने पूरे दस रुपये मांगे और दस रुपये ही आ गए, तो वो subscribed and fully paid up कहलाता है। लेकिन इसके अलावा कोई भी शेयर हो, कंपनी ने दस मांगे लेकिन नौ आए, कंपनी ने नौ मांगे लेकिन आठ आए, या कंपनी ने नौ मांगे और नौ आए, सब नॉट फुली पेड अप का पार्ट है। क्योंकि फुली पेड अप में जितने का शेयर है, दस रुपये का शेयर है और दस रुपये ही आने ज़रूरी होते हैं, तो उसे फुली पेड अप कहते हैं। तो गाइज ये था कैपिटल का केस जिसपे एमसीक्यूज काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं। सेकेंड है E S O S. E S O S का क्या मतलब होता है? That is employees stock option scheme, जिसमें हम एम्प्लॉयज़ को ऑफर करते हैं कि वो शेयर कंपनी के प्री डिटरमाइंड प्राइस पर खरीद सकते हैं, ठीक है। दूसरा होता है स्वेट इक्विटी शेयर, जैसा उसका नाम है स्वेट, पसीने वाले इक्विटी शेयर। गाइस इसका मतलब होता है कि हम अपने कंपनी या डायरेक्टर को शेयर इशू करते हैं, लेकिन पार पे भी कर सकते हैं और डिस्काउंट पे भी करते हैं, ताकि उनकी जो मेहनत है वो हमारी कंपनी में बनी रहे और वो कंपनी के साथ जुड़े रहे। इसलिए स्वेट इक्विटी शेयर उनको पार पे, डिस्काउंट पे भी इशू करे जा सकते हैं, डिस्काउंट पे। जबकि नॉर्मल शेयर्स जो होते हैं वो पार और प्रीमियम के अलावा डिस्काउंट पे इशू नहीं करे जाते। सिर्फ कौन से शेयर है जो डिस्काउंट पे इशू करे जाते हैं? तो स्वेट इक्विटी शेयर, ठीक है। फोर्थ होता है राइट शेयर। राइट शेयर भी गाइस एम्प्लॉयज को इशू करे जाते हैं, प्री डिटरमाइंड प्राइस होता है, उनको हक दिया जाता है कि हमारे शेयर्स आए हैं, आप खरीदना चाहते हो तो खरीद लो, इसलिए इसका नाम राइट शेयर है। इसके बाद गाइस आप लोगों के लिए बहुत कंफ्यूजिंग टॉपिक रहता है reserve capital and capital reserve, जो कि बहुत आसान है। रिजर्व कैपिटल और यहाँ है कैपिटल रिजर्व, बहुत आसान है इसको समझना। यहाँ पर रिजर्व पहले है, यानी कि आपने रिजर्व रखी हुई है अपनी कैपिटल, जो कि कंपनी सिर्फ वाइंडिंग के समय जब बंद होती है तभी इशू कर सकती है, उसे बोलते हैं रिजर्व कैपिटल। और कैपिटल रिजर्व यानी कि कैपिटल का पार्ट जो कि आपने रिजर्व में रख लिया, तो जैसे कि शेयर जब फोरफीट करे जाते हैं तो जो भी पैसा कंपनी जब्त करती है वो कैपिटल रिजर्व में जाता है, कैपिटल का पार्ट जो रिजर्व में रख लिया। और रिजर्व रखी है जो कैपिटल वो कब इशू करती है कंपनी? जब कंपनी वाइंड अप होती है, बंद होने वाली होती है। सो गाइज ये थे थ्योरी के कंसेप्ट, आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को आने चाहिए फुल स्कोर करने के लिए। सो, अगर वीडियो समझ आई है, पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करना है और अपने डाउट आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.